Hi everyone, this is Shahrukh Saifi and welcome to the channel QuickPrep Classes. आज इस वीडियो में बच्चों हम अपना Class 9 Economics का chapter number first the story of village Palampur के बारे में कवर करने वाले, जो कि अपने आप में इंक्रेडिबल टाइप का विलेज है और इसकी रियलिटी भी थोड़ी हमें चैप्टर के अंदर ही जानने को मिलने वाली है। तो शॉर्ट है, सिंपल है और ज़्यादा इसके अंदर कोई जो कॉन्सेप्ट होते हैं वो नहीं दिए गए हैं, बस लिमिटेड है जो ऑलरेडी हम जानते हैं। बस हमें इस लेसन के बारे में हर एक पॉइंट्स को कवर कर लेना है ताकि एग्जाम में हमसे इतनी सी भी गलती ना हो। मेक श्योर कि अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो Subscribe जरूर करके रखिएगा, क्योंकि वन शॉट वीडियो सिर्फ आपको इकोनॉमिक्स की नहीं, Class 9 sst के हर एक सब्जेक्ट की देखने को मिलने वाले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। स्टार्ट करते हैं इस लेसन के ओवरव्यू के साथ। सबसे पहले अपने माइंड में ये चीज समझ लीजिएगा कि जो आप स्टोरी पढ़ रहे हो विलेज Palampur की, वो एक हाइपोथेटिकल है, यानी कि वो रियल में एग्जिस्ट नहीं करता। इसके साथ ही साथ बच्चों हम ये भी जानेंगे कि जो प्रोडक्शन है उसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, वैसे तो कितने टाइप्स के होते हैं, चार टाइप्स के, इसी लेसन में हम कवर करेंगे। ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। साथ ही साथ इस विलेज के अंदर जो चीजें होती है वो काफी लिमिटेड स्केल में होती है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, डेयरी, ट्रांसपोर्टेशन, ये सारी चीजें। और अगर हम बात करें इन सभी वेरियस रिसोर्सेज को कंबाइन करने की, तो एक तरीके से ये वो प्रोड्यूस करते हैं गांव के अंदर, जो एक तरीके से गुड्स एंड सर्विसेज होते हैं ताकि लोग उनका यूज कर सके। मतलब अलग-अलग एक्टिविटी में लोग इन्वॉल्व हुए पड़े हैं ऑलरेडी इसके अंदर। तो ये इस लेसन का एक ओवरव्यू है। अगर हम बात करें Palampur विलेज के इंट्रोडक्शन की कि विलेज के अंदर हमें क्या-क्या जानकारी जानने को मिलती है, तो ये एक जो विलेज है वो काफी स्मॉल है, अच्छा खासा कनेक्टेड है अपने नेबर विलेज के साथ जिसका नाम है Raiganj, ये आप याद रख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन की हमने बात करी थी, तो वो ट्रांसपोर्टेशन आप देख लीजिएगा किस टाइप का है, bullocks, carts, tongas, bogies, motorcycle, jeeps, tractor and trucks, in types के विजिबल ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जो है वो हमें Palampur की रोड पे देखने को मिलती है। अब आप ये तो जानते हो कि लोग एक जगह से दूसरी जगह इन ट्रांसपोर्ट का यूज करते हैं, लेकिन जो माल होता है, जो गुड्स होते हैं, उसको भी तो एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए यूज किया जाता है। और कुछ लोगों का ये मेन वर्क भी होता है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट भी एक तरीके से सर्विस सेक्टर है जिससे कि लोग अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। इसके अलावा इस गांव के अंदर बच्चों आपको 2 प्राइमरी एंड 1 हाई स्कूल देखने को मिलेगा, और इसके साथ साथ प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जो गवर्नमेंट के थ्रू रन किया जाता है, और एक प्राइवेट डिस्पेंसरी भी है। यहाँ पे 450 डिफरेंट फैमिलीज जो है वो एग्जिस्ट करती हैं, अलग-अलग कास्ट से रिलेटेड है। अगर हम बात करें इन्हीं में से तो 80 तो ऐसे हैं अपर कास्ट फैमिली है जिनके पास जो लैंड मेजोरिटी है वो सबसे ज्यादा आती है। वहीं अगर हम बात करें 1/3 पॉपुलेशन की, तो वो ज्यादातर एससी कम्युनिटी से यानी कि शेड्यूल कास्ट से है। ज्यादातर जो हाउसेस है यहाँ पे, वहां पे आप कह सकते हो कि जो इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी है वो अवेलेबल रहती है, यानी कि अच्छा खासा कनेक्शन है, बिजली बार-बार नहीं जाती है। इसके अलावा यहाँ पे small manufacturing, transport, shop keeping and farming, ये सारी जो चीजें हैं वो हमें विलेज Palampur में देखने को मिलती है। तो ये तो Palampur विलेज के बारे में बात होगी।
जैसा कि मैंने आपको बताया था इस लेसन के अंदर आपको सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट जानना पड़ेगा प्रोडक्शन का, क्योंकि लोग अलग अलग कैटेगरी के अंदर ही तो एक तरीके से काम करते हैं, कोई प्राइमरी, कोई सेकेंडरी, तो कोई टर्शियरी। तो इनका सबका अगर हम ओवरव्यू ले तो हम बात करेंगे ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन से रिलेटेड, जो कि मेजरली फोर टाइप्स के होते हैं, लैंड, लेबर, कैपिटल और आज के समय एक न्यू वर्ड यूज किया जाता है जो कि है ह्यूमन कैपिटल। अब इनके बारे में एक एक करके आ, बात करते हैं। सबसे पहले बात आती है लैंड। आप जानते हो कि किसी भी चीज के लिए लैंड कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ह्यूमन के लिए तो एक वाइटल रिसोर्स माना जाता है। वाटर हो, फॉरेस्ट हो, मिनरल्स हो, सारी जो चीजें वो लैंड से ही हमें एक तरीके से मिलती है। तो आप लगा सकते हो आइडिया इस चीज का कि लैंड हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और जब बात आती है प्रोडक्शन की, तो मान लीजिएगा कि आप एक कंपनी को स्टैब्लिश कर रहे हो, तो सबसे पहले जो प्राइमरी चीज होगी वो क्या होगी? चाहे आप कोई प्रॉपर्टी क्यों ना परचेज कर रहे हो, तो वो लैंड होगा, हाँ, कि वो कहां पर आप लेना चाह रहे हो, और जहां पर आप जो लैंड को लोगे तो उसके आसपास का एनवायरनमेंट आप देखोगे। और जब बात प्रोडक्शन की आती है तो ये चीजें तो वैसे भी मैटर कर जाती है, ठीक है। तो ये प्राइमरी सोर्स है। देन सेकंड हम बात करेंगे लेबर की। आपने कोई कंपनी को स्टैब्लिश करना है तो आपने लैंड देख लिया, ठीक है भाई मैं यहाँ पे अपनी कंपनी स्टैब्लिश करूंगा। अब उस कंपनी को स्टैब्लिश करने में किसकी नीड होगी? लेबर की नीड होगी। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा लेबर भी टू टाइप्स के होते हैं, एक आप कह सकते हैं एक एजुकेटेड है और एक नॉन एजुकेटेड है। तो एजुकेटेड जो हमारे सिविल इंजीनियर होते हैं, है ना, जिनके पास अच्छा खासा जो ब्लूप्रिंट के बेसिस पे अपना इंटीरियर एक्सटीरियर इनका यूज करते हैं कि वो कैसा शेप होनी चाहिए, कैसा डिजाइन होगा, तो वो तो एक तरीके से पूरा आइडिया देते हैं कि काम को किस तरीके से करना है। ये फर्स्ट लेबर होती है। सेकंड लेबर होती है जो नॉन एजुकेटेड होती है ज्यादातर, जैसे हम बात करते हैं डेली वेजेस के बारे में, जो मजदूर होते हैं तो वो डेली वेजेस पे काम करते हैं, वो डायरेक्शन के बेसिस पे काम करते हैं कि ऐसे ऐसे काम करना है, ठीक है, जिन्हें डेली वेजेस पे इनकम मिलती है, तो लेबर्स हो गए, ठीक है। तीसरी जो चीज आती है भाई, आपने कंपनी को स्टैब्लिश करने के लिए लैंड परचेस कर लिया, आप लेबर भी लेके आ गए, अब आप क्या काम रह गया, अब बात यहां पर आएगी कैपिटल की। अब कैपिटल का कैसे यूज होगा प्रोडक्शन के अंदर, वो टू टाइप से होगा, एक तो होगा फिक्स्ड और दूसरा होगा वर्किंग। फिक्स्ड कैपिटल जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है और वर्किंग कैपिटल जो टाइम टाइम पे उसका स्पेंड होता ही रहता है। फॉर एग्जांपल जैसे आपने एक बार में मशीन मंगा ली, बिल्डिंग्स बना ली, टूल्स आप लेकर आ गए, तो ये तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होगी। लेकिन एक होता है ड्यूरिंग द प्रोसेस, जब वो काम चल रहा होता है उस समय भी तो पैसा खर्च हो रहा होता है। जैसे आपको टाइम टाइम पे रॉ मटेरियल माना मंगवाना पड़ता है, जो खत्म हो जाता है फिर दोबारा मंगाओ। इसके अलावा आपको सैलरी देनी पड़ती है, कैश देने पड़ते हैं डेली, जो आपके खर्च होते रहते रहते हैं। तो एक तरीके से वर्किंग कैपिटल जो बार बार खर्च होते रहते हैं और फिक्स जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है। एंड लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है ह्यूमन कैपिटल। तो किसी भी चीज को सक्सेसफुल बनाने के लिए आज के समय ह्यूमन कैपिटल का होना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ह्यूमन भी तो एक तरीके से रिसोर्सेज है ना। तो पीपल एज अ रिसोर्सेज आप इकोनॉमिक में सेकंड चैप्टर इसी के बारे में तो कवर करोगे। तो ह्यूमन कैपिटल किस तरीके से वर्क करता है, स्किल के बेसिस पे और एजुकेशन के बेसिस पे।
एजुकेशन के बेसिस पे उसे सही डायरेक्शन मिल पाती है ताकि वो अपनी स्किल का अच्छे तरीके से यूज कर सके। जब ये सारी चीजें कंबाइन होती है तब जाके हम कह सकते हैं कि प्रोडक्शन काफी अच्छे तरीके से हो सकता है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, उम्मीद है कि आपको काफी अच्छे से समझ आ चुके होंगे। नेक्स्ट बच्चों हम बात करेंगे फार्मिंग इन Palampur. तो Palampur में जो फार्मिंग है वो किस तरीके से की जाती है। वैसे तो हमें इन सारे के सारे टॉपिक्स को वन बाय वन करके कवर करना है, लेकिन आप ये पहले से ही समझ लीजिएगा कि Palampur में सिर्फ फार्मिंग ही होती है ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो एक्टिविटी है ना वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड भी है और नॉन एग्रीकल्चर वाली भी है। लेकिन सबसे पहले हम एग्रीकल्चर से रिलेटेड बात करते हैं, जो कि मेजरली यहाँ पे ज्यादातर जो लोग हैं वो करते हैं। तो सबसे पहला आता है कि लैंड is fixed, यानी कि यहाँ के जो जमीनें हैं, जो लैंड है वो एक तरीके से फिक्स्ड है, यानी कि उनका एक्सपेंशन नहीं हुआ। जैसे ऑलमोस्ट अबाउट 75% जो पॉपुलेशन है वो डिपेंड करती है फार्मिंग के ऊपर Palampur के अंदर, और उनका जो लैंड है वो ज्यादातर किसके अंदर आता है, कल्टीवेशन के अंदर, और वो फिक्स्ड है। यहाँ पे कोई एक्सपेंशन नहीं हुआ। बस 1960 के आसपास आप कह सकते हो कि जो लैंड था उसको भी कल्टीवेशन के लिए यूज करने लगे। The there has been no expansion in the land area under cultivation since 1960। जो थोड़ा बहुत काम हुआ था उसी समय होता, उसके बाद यहाँ पे और ज्यादा एक्सपेंशन हमें नहीं देखने को मिला है। सेकंड आता है यहाँ पे change in method of cultivation, कि लोग जो ट्रेडिशनल तरीके से काम करते हैं अब मॉडर्न एरा के अंदर वो कुछ अलग तरीके से काम करते हैं, जैसे multiple cropping system as well as modern farming. ये वो मेथड है कल्टीवेशन के जो Palampur के अंदर प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए लाए गए थे। अब ये मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम होता क्या है उसे समझ लीजिएगा। वैसे तो आपसे आपको नाम से भी पता चल चुका होगा, method of multiple cropping system जो Palampur में यूज्ड होता है। तो इसमें होता क्या है कि जो कल्टीवेशन होती है ना वो डिफरेंट टाइप की जो क्रॉप्स होती है वो सेम पीस ऑफ लैंड के ऊपर सेम टाइम या फिर डिफरेंट टाइम के ऊपर की जाती है, तो उसे हम मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम कहते हैं। यानी कि आपका एक लैंड है, एक लैंड पे आप एक ही टाइम पे डबल क्रॉपिंग, दो फसलों को उगा रहे हैं या अलग-अलग तरीके से उगा रहे हैं, अलग-अलग टाइम पे उगा रहे हैं, सीजनल बेसिस पे, तो वो लैंड आपका एक ही है, लेकिन आप जो क्रॉप्स पहले एक, एक ही करते थे अब एक से ज्यादा कर रहे हो क्योंकि टेक्नोलॉजी आ चुकी है ना। फॉर एग्जाम्पल ज्वार और बाजरा का दे रखा है, ये जो है वो आप रे, रेनी सीजन के अंदर ग्रो करते हो, और पोटैटो जो है वो आप प्रोड्यूस करते हो दिसंबर, अक्टूबर से दिसंबर के आसपास, और जो वीट है वो एक तरीके से आप प्रोड्यूस करते हो विंटर सीजन के टाइम। तो ये हो गया एक ही लैंड के ऊपर मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम, जो आज के समय वैसे भी किया जाता है, ठीक है, रियलिटी में भी। फोर्थ आता है मॉडर्न फार्मिंग। अब ये मॉडर्न फार्मिंग तो एक तरीके से मॉडर्न फार्मिंग की वजह से ही ना मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम तेजी से ग्रो भी हो रहा है। इस टाइप की फार्मिंग में क्या होता है, जो एच वाई वी सीड्स होते हैं, जिसे हम हाई यील्डिंग वेराइटीज के सीड्स कहते हैं, वो यूज्ड किए जाते हैं। जो ट्रेडिशनल सीड्स होते हैं उनमें इतनी पावर नहीं होती कि वो ज्यादा से ज्यादा क्रॉप्स को जल्दी से सोन करे फिर उसका हार्वेस्टिंग हो। लेकिन एच वाई वी सीड्स जो है वो एक तरीके का आप कह सकते हो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से इंडिया के अंदर ये सारी चीज़ें आई थी, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमारे एग्रीकल्चर फील्ड के अंदर तेजी से ग्रो हुई थी। इससे हुआ क्या है, इसका रिजल्ट क्या है कि same piece of land produce करने लगे ज़्यादा से ज़्यादा larger quantities of food grains. तो ग्रीन रेवोल्यूशन का जो सबसे बड़ा क्रेडिट दिया जाता है वो भी इसी चीज को ही दिया जाता है। अगर हम इंडिया के कुछ स्टेट्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे मॉडर्न farming method को सबसे ज़्यादा यूज किया गया था फर्स्ट टाइम जब इंडिया के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन आई थी। उसका एक रीजन ये था कि ये स्टेट वो थे जिनमें ऑलरेडी इतनी कैपेसिटी थी कि वो मॉडर्न फार्मिंग जैसी चीज़ों को अच्छे तरीके से एक्वायर कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने भी पहला इनिशिएटिव इन्हीं स्टेट्स के अंदर लिया था। और मैं आपको एक फन फैक्ट बताता हूँ, ऑल ओवर इंडिया के अंदर ना सबसे ज़्यादा जो फार्मिंग है वो आपको नॉर्दर्न प्लेन्स यानी कि जहाँ पे ये हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी जैसे स्टेट आते हैं, यहीं पर ही देखने को मिल जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सस्टेनेबिलिटी ऑफ लैंड को लेकर। वो कैसे है? According to scientific report in modern farming natural resources are over used. क्योंकि देखो ज्यादा इसके ना जो फायदे थे वो नुकसान भी थे। मॉडर्न फार्मिंग की वजह से क्या हो गया कि जो लैंड का यूज था वो कुछ ज़्यादा होने लगा, क्योंकि ज़्यादा प्रोडक्शन चाहिए तो ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर एच वाई वी सीड्स का यूज़ होने लगा, पेस्टिसाइड जो छिड़काव होता है वो एक तरीके से यूज़ होने का। सबसे बड़ी चीज़ थी कि जो ग्राउंड वाटर था ना वो तक निकाले जाने लगा, क्योंकि पंप लग चुके थे ना। Ground water, rivers and lakes are polluted by the way of using the chemical fertilizer. Chemical fertilizer also kill bacteria and other microorganism in the soil which are essential for the growth of plants. जब भाई उसकी ग्रास रूट लेवल से आप जड़ ही पूरी खत्म कर दोगे तो फिर क्या ही बचेगा, तो बैरन हो जाएगा, बंजर भूमि हो जाएगी ना। तो जहां इसके फायदे थे वहां नुकसान भी थे। ग्रीन रेवोल्यूशन में मैं आपको ये सारी चीजें भी बताऊंगा। तो इसलिए सस्टेनेबिलिटी ऑफ जो लैंड की बात आती है ना, वो कहीं ना कहीं इतनी ज्यादा ड्यूरेबल नहीं रह गई थी इनकी वजह से। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड की अगर हम बात करें, about one third of 450 family are landless in Palampur. जैसे कि हमने बात करी थी 450 फैमिली तो ऐसी है जिनके पास खुद की अपनी जमीन नहीं है। 240 फैमिली ऐसी है जो कल्टीवेट करती है small plot plots of land, मतलब छोटा मोटा उनके पास प्लॉट्स है लैंड के तौर पर। एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया टू हेक्टेयर इन साइज, और जो रिमेनिंग सिक्सटी फैमिली है वो कल्टिवेटेड करती है two hectare of the land. तो कहाँ पे 240 एंड कहाँ पे 60 फैमिली, तो जो दो हेक्टेयर से ज़्यादा कर रही है। और वहीं अगर हम बात करें कुछ ऐसे लार्ज फार्मर की जिनका जो कल्टीवेशन है वो टेन हेक्टेयर से या उससे ज़्यादा का है, तो सबसे रिच जो होंगे वो लिमिटेड से होंगे, फिर उसके बाद सिक्सटी फैमिली, फिर उसके बाद टू हंड्रेड फोर्टी, और जो रेस्ट है वो फोर हंड्रेड फिफ्टी फैमिली। तो कुछ इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है लैंड का Palampur के अंदर। सेवंथ आता है लेबर को लेकर। अगर हम देखें Palampur के अंदर जो लेबर है ना आपको पता है कि 450 फैमिली तो ऐसी है जिनके पास खुद का अपना लैंड नहीं है, तो वो ऐसे में लेबर को रख के क्या करेगी। Some farmer are work on their own land and some work on another land for which they receive wage. It means कि बड़ा सिंपल सा है कि जिनके अपने लैंड है उनके भी इतने ज़्यादा बड़े नहीं है, है ना। 200 के आसपास जो फैमिलीज हैं स्मॉल प्लॉट्स के ही उनके पास लैंड्स हैं, तो इसलिए उनके घर के सदस्य ही उसके ऊपर खेतीबाड़ी कर लेते हैं, और जिनके पास अपने खुद के नहीं है तो वो किसी दूसरे के लैंड पे कर लेते हैं। Wages can be in cash और in kind, so wages vary from region to region, crop to crop and one farm activity to another. और जो पैसा मिलता है वो कैश के तौर पे मिलता है या फिर वेरी करता है region to region, crop to crop, एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी की तरफ। अलग अलग टाइप्स हो सकती है, जो जैसा दे वैसा वहाँ पे हो जाता है। कैपिटल की बात करें तो ह्यूज कैपिटल की रिक्वायरमेंट है मेथड ऑफ मॉडर्न फार्मिंग करने के अंदर। जो स्मॉल फार्मर है आप जानते हो उनके पास पैसों की कमी है, lack of capital. They borrow money from the large farmer and money lender at higher rate of interest. तो जब लोगों को दिखता है कि यार इसके अंदर पोटेंशियल है, क्षमता है, तो ऐसे में वो इन्वेस्ट करने की सोचते भी है। अब इन्वेस्ट करने के लिए पैसे की नीड है, पैसा वो लेते हैं ज़्यादातर उधार के तौर पे, जो मनी लैंडर्स होते हैं या बड़े जो किसान होते हैं। अब बड़े किसान आसानी से तो देंगे नहीं, तो वो भी क्या करते हैं एक तरीके से जो उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो काफ़ी हाई लेवल का होता है। There are three type of capital which are mostly use in the organisation, जो हमने पहले भी बात करी थी। एक तो खुद वर्किंग कैपिटल थी जो टाइम टाइम पे खर्च होते रहती है, एक फिक्स्ड कैपिटल जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है, और एक ह्यूमन कैपिटल जो एजुकेशन और स्किल के बेसिस पे यूज की जाती है। सेलिंग ऑफ फार्म प्रोडक्ट, अब इतनी सारी आप खेती करते हो तो कहीं ना कहीं तो उसको सेल आउट करोगे ना। Surplus product are sold to medium और a large farmer by the small farmer. मान लीजिएगा कि मैं एक स्मॉल फार्मर हूँ, तो मेरा, मैंने जो भी खेती बाड़ी की है ना, तो मेरा जो प्रोडक्ट निकल के आया वो सरप्लस में है, एक्स्ट्रा है। मेरे को रिक्वायरमेंट थी 60% की, लेकिन मेरे को 70% यानी कि जो 10% है वो मेरा सरप्लस प्रोडक्ट होगा, उसको मैं बेच दूंगा। आफ्टर that medium किसको भेजूंगा, मीडियम और लार्ज फार्मर्स को मिलूंगा। तो ये जो मीडियम और लार्ज फार्मर है वो क्या करते हैं, सरप्लस को डायरेक्टली बेच देते हैं मार्केट के अंदर। तो किसान ने बेचा इन फार्मर को, फार्मर ने बेचा डायरेक्ट मार्केट के अंदर, क्योंकि उनकी पकड़ उधर ज़्यादा अच्छी होती है। The trader, और जो ट्रेडर है बाय करता है प्रोडक्ट को मार्केट से और सेल करता है प्रोडक्ट को शॉपकीपर पर। जो एक चैन बंदी होती है ना कि जैसे एक किसान ने गेहूं की फसल उगाई, गेहूं गया एक तरीके से आ, मिल कंपनी के अंदर जहाँ पे वो आटा बना, फिर आटे से पहुंचा वो होलसेलर में, फिर होलसेलर से पहुंचा वो रिटेलर में, फिर रिटेलर से गया वो आपके पास कंज्यूमर में, फिर आपने मजे से उसकी रोटी खाई। <laughs> ये चीज़ें हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे सेलिंग हमें देखने को मिलती है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो Palampur के अंदर फार्मिंग एक्टिविटी से रिलेटेड है। तो अब हम ये मान लें क्या Palampur के अंदर सारे लोग फार्मिंग एक्टिविटी में है? मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ज़्यादातर जो पॉपुलेशन है वो फार्मिंग एक्टिविटी में है, लेकिन कुछ लिमिटेड पॉपुलेशन जो फार्मिंग नहीं करते लेकिन उससे ऑल्टरनेटिव काम करते जो नॉन फार्मिंग कैटेगरी में आते हैं, वो कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग की। तो इसमें क्या है कि Palampur के अंदर स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग है वो भी की जाती है। बेसिकली बात आती है यहाँ पे जो वर्क है ना वो आप ज़्यादातर लोग घर पे भी करते हैं और घर के बाहर भी करते हैं। इससे क्या होता है कि फैमिली की हेल्प मिल जाती है, तो इसलिए यहाँ पे जो लेबर है वो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था ना, लोग काफ़ी रेयर तरीके से हायर करते हैं। सेकंड आता है ट्रांसपोर्टिंग। मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था कि जो लोग हैं एक जगह से दूसरी जगह, उधर वेरियस टाइप की व्हीकल्स का यूज होता है ना, चाहे वो बोगीज हो, तांगा हो, गाड़ी हो। People and goods are ferried from one place to another through transporting services. इसके अलावा for the service the worker get paid in Palampur road is mode of the transportation. तो लोगों की कमाई का जरिया भी है वहाँ पे। और जो थर्ड चीज आती है वो भी इम्पोर्टेंट है, उसे हम कहते हैं डेयरी। तो डेयरी जो है एक मेजर सोर्स माना जाता है Palampur के अंदर पैसे कमाने का। डेयरी की अगर हम टाइप करें तो वो सारी चीज़ें आती है जिसमें हम ग्रेजिंग करवाते हैं पशुओं को, चाहे वो मिल्क हो, एक तरीके से मिल्क सबसे बेस्ट होता है, हाँ, इसके अलावा उसी से ही मक्खन, घी, दही, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती है। तो डेयरी बिजनेस भी काफ़ी अच्छे तरीके से लोग वहाँ पे चला लेते हैं। एंड शॉपकीपिंग, ऑब्वियसली यार आप देखते हो गांव के अंदर छोटी मोटी किराने की शॉप होती है, तो शॉपकीपिंग से भी क्या होता है, ये भी एक सोर्स माना जाता है Palampur के अंदर पैसे कमाने का। अब जो शॉपकीपर है वो अपनी शॉप पर वाइड रेंज के जो आइटम है वो रखता है, चाहे वो राइस हो, wheat, sugar, tea, oil, biscuit, soap, toothpaste, मतलब सारी चीज़ें ओवरऑल कह सकते हैं। तो आप कह सकते हो कि शॉपकीपर यहाँ पे अपनी दुकान अकेले चला लेते हैं, जिससे जो अर्निंग होती है वो अपना सर्वाइवल के लिए उनके काम आ जाते हैं। तो ये सारी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ हैं, आपको उम्मीद है कि अच्छे से समझ आ चुकी होगी और पता भी चल चुकी होगी। नेक्स्ट हम अपना एक टॉपिक जो थोड़ा इसी लेसन से रिलेवेंट रखता है, ग्रीन रेवोल्यूशन, क्योंकि मैंने आपको ग्रीन में, माफ़ कीजिएगा, मैंने आपको multi cropping system as well as जो मॉडर्न farming method है उसके बारे में बताया था। तो उसके बारे में इसलिए बताया था क्योंकि ग्रीन रेवोल्यूशन का कहीं ना कहीं रोल रहा है इंडिया के अंदर। The great increase in the production of wheat and rice in India in the 1916s is known as a green revolution. तो जब गेहूं और चावल में इनके उत्पादन प्रोडक्शन में जब तेजी से हमें एक तरीके से ग्रोथ देखने को मिली, तो कहीं ना कहीं इसका जो रीजन था वो ग्रीन रेवोल्यूशन था। मैंने आपको बताया फर्स्ट फेज नॉर्दर्न प्लेन्स के जो स्टेट्स थे वहीं पर ही आया था, हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी में, जहां ऑलरेडी ये चीज़ें होती थी, लेकिन साइंस एंड टेक्नोलॉजी की हेल्प की वजह से वहाँ पे वेरियस टाइप की चीज़ें की जाने लगी और मेथड जो था वो थोड़ा मॉडर्न टाइप का हो गया। It could happen on the introduction of the modern farming method in the in India. Green revolution के अंदर क्या था, एच वाई वी सीड्स का यूज किया गया था, मॉडर्न इरिगेशन टेक्निक्स लाया गया था, क्योंकि इरिगेशन सबसे इंपॉर्टेंट होता है कल्टीवेशन करने के लिए, जिसे हम पानी कहते हैं।
क्योंकि बहुत सारे ग्राउंड वाटर्स का यूज़ होने लग गया था, पंप्स लग गए थे, स्पिनिंग आ गया था, मॉडर्न फार्मिंग मशीनरी लाई गई थी, फर्टिलाइज़र का यूज़ किया गया था, पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया गया था, मॉडर्न टूल्स ला दिए गए थे, ट्रैक्टर हो गया, अब हाथ से चलाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा ट्रैक्टर आ गया, गाड़ी आ गई है जो खेत में काफ़ी अच्छा काम कर रही है, है ना। तो ये सारे जो थे मॉडर्न फार्मिंग के ही मेथड थे जो ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे इंडिया के फर्स्ट फेज में लाए गए थे। इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या निकला और इसका नेगेटिव इम्पैक्ट क्या निकला वो ज़रूर जान लीजिएगा। सबसे पहले बात अच्छे की हम करेंगे, शुरुआत अच्छे से करते हैं। तो इससे क्या हुआ कि एग्रीकल्चर के प्रोडक्शन में अच्छा खासा हमें ग्रोथ देखने को मिला, साथ ही साथ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, क्योंकि ज़्यादा काम ज़्यादा काम के लिए ज़्यादा जने, तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी काफ़ी अच्छी खासी बढ़ी। स्ट्रेंथ देखने को मिली हमें एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रीज़ के अंदर, क्योंकि देखो एग्रीकल्चर प्राइमरी का पार्ट है, इंडस्ट्रीज सेकेंडरी का पार्ट है। तो प्राइमरी सेक्टर के अंदर रॉ मटेरियल काफ़ी तेज़ी से ग्रो होने लगा, जिसका यूज सेकेंडरी सेक्टर में हमें देखने को मिला। इसके अलावा जो फार्मर्स थे वो मार्केट की ओर और ज़्यादा ओरिएंटेड होने शुरू हो गए, क्योंकि वो अपना माल और ज़्यादा अच्छी कीमत पे बेचना चाहते थे, उनके पास भी अच्छी खासी अपॉर्चुनिटीज आने लगी। तो ये तो सारी अच्छी अच्छी चीज़ें थी, बल्ले बल्ले हो रही थी। नेगेटिव इम्पैक्ट क्या था? देखो नेगेटिव तो था, जो फर्टिलिटी थी सॉइल की वो काफ़ी लॉस होते जा रही थी, क्योंकि भाई इतना इरिगेशन का यूज़ हो रहा था, ग्राउंड वाटर निकाला जा रहा था पंप्स के थ्रू, नल्स के थ्रू, तो इससे क्या हो गया कि बहुत ज़्यादा कमी भी होती जा रही थी। भाई पानी की तो आप पूछो मत, डिप्लेशन ऑफ वाटर सबसे ज़्यादा था। साथ ही साथ इससे क्या हुआ, रीजनल डिस्पैरिटीज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी। यानी कि देखो जो ग्रीन रेवोल्यूशन का फर्स्ट फेज था वो कहाँ आया था, वो नॉर्दर्न प्लेन्स, जिसके अंदर हरियाणा, पंजाब, वेस्टर्न यूपी यही स्टेट आते हैं, लेकिन हमारी कंट्री में तो बहुत सारे स्टेट्स थे, तो ये स्टेट्स तो काफ़ी अच्छे से ग्रो होते चले गए इसकी वजह से ग्रीन रेवोल्यूशन। लेकिन ग्रीन रेवोल्यूशन का फायदा सभी स्टेट्स को नहीं हुआ, तो इससे रीजनल डिस्पैरिटीज भी काफ़ी बढ़ गई, ये एक नेगेटिव पॉइंट था। और साथ ही साथ इंटरपर्सनल इनइक्वालिटीज भी। अब जिन स्टेट्स के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन का फर्स्ट फेज आया था, अब ऐसा थोड़ी था कि वहां पे हर एक किसान की बल्ले बल्ले होगी थी, ऐसा नहीं था। जो ऑलरेडी रिच जो थे ना फार्मर्स, जिनके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए अच्छा खासा अमाउंट था, वो ही ज़्यादा हुए, मतलब अमीर और अमीर हुए, गरीब और गरीब हुए, क्योंकि गरीब के पास इतना पैसा नहीं था, थोड़ा बहुत उनके अंदर एक फोबिया भी था कि नई मशीनें हम कैसे यूज़ कर पाएंगे अगर हम ले भी ले, सोचता ना इंसान दस बार ये चीज़ों के बारे में। तो इससे इंटरपर्सनल इनइक्वालिटी भी काफ़ी अच्छी खासी हमें बढ़ती देखने को मिली। तो ये एक ग्रीन रेवोल्यूशन के नेगेटिव इंपैक्ट थे। लेकिन अगर हम ओवरऑल कंक्लूजन की बात करें तो कहीं ना कहीं हमें किक स्टार्ट मिला था ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से, जिसे हम ज़्यादातर पॉजिटिव वे में ही कवर करते हैं। वैसे तो नेगेटिव चीज़ें हर किसी के साथ रहती है, लेकिन इसका फायदा इंडिया को काफ़ी अच्छा खासा हुआ। और आज प्रेजेंट टाइम में एग्रीकल्चर के अंदर हमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सबसे ज़्यादा यूज़ देखने को मिलता है, और किसानों को खुद इतने अच्छे अच्छे आइडिया मिलते रहते हैं। यहाँ तक कि गवर्नमेंट भी एक तरीके से अपनी साइड से इनिशिएटिव लेती है, उनको टीवी के थ्रू समझाया जाता है, सारी चीज़ें गाँव गाँव में लग चुके हैं और रेट ऑफ इंटरेस्ट है।
वो भी काफ़ी लो लेवल पे प्रोवाइड कराया जाता है ताकि किसानों को इतना ज़्यादा भारी रकम ना लेना पड़े। सब्सिडी मिलती है, एमएसपी मिलती है, बहुत सारी चीज़ें हो रही है। ये कहीं ना कहीं इसकी जो देन है वो ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से कहीं ना कहीं इनिशिएटिव इंडिया के अंदर हमें देखने को मिला है। तो ये था हमारा टॉपिक ओवरऑल बच्चों Palampur स्टोरी के बारे में। होप्स हो कि आपको काफ़ी अच्छे से जो स्टोरी है वो अच्छे समझ आई चुकी होगी, जिसके अंदर आप सिंपली फार्मिंग सेक्टर और नॉन फार्मिंग सेक्टर के बारे में ही कवर कर रहे हो। और ये सारी चीज़ें आप खुद बताओ, जिस हाइपोथेटिकल विलेज के बारे में आप कवर कर रहे थे, क्या ये चीज़ें रियल में नहीं देखने को मिलती? आप बोलेंगे यस ऑब्वियसली देखने को मिलती है। तो इसी बात पे लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बस यही था इस लेसन के अंदर, और ज़्यादा कुछ खास नहीं था। चलिए तो मिलेंगे आप अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहे, पढ़ते रहे और ऐसे ही आगे बढ़ते रहे।